Hi guys, welcome back to my new video. तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही आसान सी रेसिपी, ढोकले की रेसिपी। तो ढोकला तो हर कोई घर पे बना लेता है, तो आप सोच रहे होंगे कि ढोकले की रेसिपी में ऐसा क्या खास है। तो गाइस आज की जो वीडियो है उसमें मैं आपको बताऊंगी कि बहुत ही आसान तरीके से और बिल्कुल परफेक्ट तरीके से ढोकला कैसे बना सकते हैं। इसमें कुछ ऐसे टिप्स हैं जिसे आप पूरा देखेंगे तो आपका ढोकला भी बिल्कुल परफेक्ट जालीदार और spongy dhokla आपका बनेगा, बिल्कुल मार्केट स्टाइल जैसा। तो गाइज क्या आप भी बनाना चाहते हैं बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी ढोकले की रेसिपी घर पर? वैसे तो इसे बनाना बहुत आसान है, तो आप वीडियो को एंड तक देखें ताकि आप भी इस परफेक्ट ढोकले की रेसिपी घर पर बना पाए। तो अपने गेस्ट को या अपने घर में घर के मेंबर्स को आप बना के खिला पाए और ढेर सारी तारीफें ले पाए। तो आप भी बनाएं और हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको कैसी लगी हमारी वीडियो। तो गाइज मैं आप सबको बताना चाहूंगी, हमारा फेसबुक पे एक अकाउंट है vegipedia के नाम से और इंस्टाग्राम पे भी एक अकाउंट है vegipedia के नाम से, आप उसे भी फॉलो करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी को बनाना।
तो यहाँ पर हमने लिया है ढोकला बनाने के लिए एक कटोरी बेसन। तो आप चाहें तो दो कटोरी बेसन भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैं कम क्वांटिटी में बना रही हूँ, इसलिए मैंने एक कटोरी बेसन का यूज़ किया है। और जितना बेसन है उतना ही हमें यहाँ पर दही का यूज़ करना है। तो एक कटोरी बेसन मैंने यूज़ किया है और इसी के साथ यहाँ पर मैंने एक कटोरी दही का यूज़ किया है। तो दही और बेसन है ना, ये दोनों क्वांटिटी सेम होनी चाहिए। और दही डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। हल्दी डालने से इसका जो कलर है वो बहुत ही मज़ेदार सा आएगा और बिल्कुल रेडीमेड स्टाइल आपका जो ढोकला है घर पर बनके तैयार होगा। तो यहाँ पर हल्दी डालने के बाद और नमक डालने के बाद इस बैटर को मैंने करना है बहुत ही अच्छे से मिक्स। सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट ढोकला बनाने के लिए यही है कि जिस टाइम आपने अपने बेसन को घोलना है, नंबर वन पॉइंट तो ये है कि एक ही डायरेक्शन में आपको इसको घोलना है और लगातार पाँच मिनट के लिए आपको इसको अच्छे से घोलना है। मैं यहाँ पर विस्कर का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो हाथ से या किसी करछी से, किसी चीज़ से भी आप इसको अच्छे से लगातार पाँच मिनट के लिए हिलाएं। और पाँच मिनट होने के बाद आप इसे कम से कम बीस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख दें, तभी आपका जो ढोकला है बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो यहाँ पर इसे मैंने रेस्ट करने के लिए रख दिया है। तो एक तरफ कढ़ाई में मैंने यहाँ पर पानी रख दिया है गर्म करने के लिए।
और इसी के साथ हम कंटेनर का यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर कंटेनर में हमने अच्छे से ब्रश से ना पूरी ऑयलिंग करनी है ताकि जो हमारा ढोकला है इसके बीच में अच्छे से सेट हो जाए और आपस में चिपके नहीं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं मैं अच्छे से फैलाते हुए चारों तरफ ऑयल कर रही हूँ ताकि जो कंटेनर में हमारा ढोकला बिल्कुल आसानी से निकल के बाहर आ जाए। तो अब यहाँ पर जो हमारा बेसन हमने घोल के रखा था उसे कम से कम 20 मिनट हो चुके हैं और 20 मिनट के बाद दोबारा मैं इसको थोड़ा सा फेंटूंगी और इसके बीच में मैं ऐड करूंगी आधा चम्मच बेकिंग पाउडर और एक पैकेट इनो का। तो गाइज़ यहाँ पर बेकिंग पाउडर और इनो डालना बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये सब आपको इनो और बेकिंग पाउडर उसी टाइम डालना है जिस टाइम आप इसे फाइनल बेक करने लगे हैं। उससे पहले आप इसे डाल के नहीं छोड़िएगा, नहीं तो फिर एक फ्लफी आपका ढोकला बिल्कुल रेडीमेड स्टाइल नहीं बन पाएगा। तो इनो डालने के बाद भी हमने इसे अच्छे से बैटर को कर दिया है मिक्स। और यहाँ पर अपना कंटेनर के अंदर जिसमें हमने ऑयल पहले से लगा के रखा था, अपना ढोकले का बैटर इसके बीच में डाल देंगे। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि बैटर बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है, तो सेम इसी थिकनेस का बैटर होना चाहिए आपका। तो इस, एक बार इसे टैप कर लेंगे। तो यहाँ पर देख रहे हैं आप कि पाँच मिनट हो गए हैं और जो हमने पानी स्टीम करने के लिए रखा था अच्छे से स्टीम हो चुका है। और इसके अंदर डालेंगे अपना कोई भी एक स्टैंड और ऊपर से हम अपना ढोकले का जो हमने बैटर बनाया था वो रख देंगे और अब इसे हम लिड लगा देंगे। तो अब हमने इसे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ देना है कुक करने के लिए। तो पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे हम धीमी आंच पर रख देंगे और तो जितनी देर ये यहाँ पर कुक हो रहा है तो दूसरी तरफ हम अपना तड़का तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक पैन में मैंने लिया है, कोई भी कुकिंग ऑयल आप ले सकते हैं, और यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ सरसों के दाने। तो मैंने एक बड़ा चम्मच यहाँ पर सरसों के दाने का यूज़ किया है। और इसी के साथ जब ये अच्छे से रोस्ट हो जाए तो यहाँ पर मैं ऐड कर दूंगी कड़ी पत्ता। कड़ी लीव्स मैंने ली हैं, वो हम इसके बीच में डाल देंगे। तो यहाँ पर हम ऐड कर देंगे ग्रीन मिर्ची, हरी मिर्च का यूज़ कर रही हूँ मैं यहाँ पर। और इसकी मैंने इसे सेंटर से कट कर लिया और सेंटर से कट करने के बाद हमने इसके बीच में डाल दिया है। थोड़ी देर के लिए सौटे करेंगे जिससे कि ये अच्छे से कड़ी पत्ता और सरसों के दाने और मिर्ची अच्छे से एक फ्लेवर आ जाए इसके अंदर। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर इसे रोस्ट कर लिया है पाँच मिनट के लिए और आप देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छे से ये हो चुकी है। वैसे तो ढोकला सभी घर पे बना लेते हैं, पर आज जो हम ढोकले की रेसिपी आप सबके साथ शेयर कर रहे हैं उससे आपका ढोकला बिल्कुल बाजारी स्टाइल में बनेगा। तो यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच नमक और इसी के साथ हम ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच चीनी के। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारा जो ढोकले का ऊपर जो जूस होता है वो खट्टा मीठा होता है, तो यहाँ पर चीनी डालना बहुत ही ज़रूरी है। तो चीनी मैंने डाल दी है और इसे कर लेंगे मिक्स और इसके साथ हम इसके बीच में उसी टाइम ही ऐड कर देंगे एक बड़ा गिलास पानी का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे चीनी डालने के बाद एक गिलास पानी डाल दिया है इसके बीच में और अब हम थोड़ी देर पानी को एक उबाल आने तक के लिए पकाएंगे। जब तक पानी में एक अच्छे से उबाल ना आ जाए तब तक आप इसको पकाएं। तो एक बहुत ही बढ़िया सा जो हमारा ढोकले का जो इधर हम बना रहे हैं, तड़का बना रहे हैं, वो यहाँ पर अभी इनकम्प्लीट है जब तक इसके अंदर नींबू का रस नहीं डलेगा। तो गाइज़ यहाँ पर हमने आधा नींबू का यूज़ करना है और आधा नींबू इसके बीच में निचोड़ देना है आपने। तो बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आएगा इस ढोकले के रस के अंदर, तड़के के अंदर। तो यहाँ पर आधा नींबू डालने के बाद हम इसे अच्छे से कुक करेंगे ताकि ये पूरा एक उबाल आ जाए और अच्छे से तैयार हो जाए। जब भी आप बाजार में ढोकला खाते होंगे आपको ध्यान रहेगा, आप पानी पानी वाला ढोकला आता है, अच्छा उसके अंदर पानी जूसी ढोकला होता है। तो कई बार हमारा जो घर पे ढोकला बनता है ना वो ड्राई ड्राई सा होता है, जूसी नहीं बन पाता। तो जूसी बनाने के लिए आपको इसका पानी उसके बीच में डालना बहुत ज़रूरी है। ये पानी जब तक उसके अंदर डलेगा पूरा वो पानी को सोख करेगा और फिर हमारा बिल्कुल ढोकला परफेक्ट मार्केट स्टाइल जैसा बनेगा, जूसी जूसी ढोकला बनेगा। तो यहाँ पर जो है पानी में उबाल आ चुका है और जो हमारा ढोकले का मसाला है बहुत ही बढ़िया सा रेडी हो चुका है। यहाँ पर मैं गैस का फ्लेम कर दूंगी बंद और चलिए अपना ढोकले को देख लेते हैं फिर एक बार। तो यहाँ पर अभी इसे हो चुके हैं पंद्रह मिनट। तो एक टूथपिक लेंगे और इसके सेंटर में डाल के हम चेक करेंगे कि ये रेडी है या नहीं। तो आप देख सकते हैं टूथपिक पे बिल्कुल भी ढोकला चिपका नहीं है, इसका मतलब यहाँ पर हमारा ढोकला बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो चुका है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ढोकले को अब हम निकाल रहे हैं। तो साइड में मैं यहाँ पर थोड़ा सा नाइफ से ना इसको एक कट दे रही हूँ ताकि बहुत ही ईजिली निकल आए। तो यहाँ पर साइड से मैंने बिल्कुल हल्का हल्का नाइफ से ना बस एक बारी हल्का फेर ही दिया नाइफ और कुछ नहीं किया। और इस बॉक्स को हम कर देंगे उल्टा और इसे पीछे से हम टैप करेंगे बस, और कुछ नहीं करना। तो आप देख पा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार सा ढोकला निकल गया है और बिल्कुल भी नीचे नहीं चिपका। तो बिल्कुल परफेक्ट यहाँ पर ढोकला तो हमारा बनके हो चुका है तैयार। अब मैं आपको उठाकर दिखाऊं हाथ में तो आप देख पा रहे हैं बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ही spongy spongy dhokla. देख पा रहे हैं कितना सॉफ्ट बना है, बिल्कुल हाथ टच करने पे बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट। इसकी जाली भी आप देख पा रहे हैं कितनी परफेक्ट बनी है। तो चलिए अब आधा प्रोसीजर तो हो चुका है, अब फाइनल हम इसके ऊपर से अपना तड़का ऐड कर देंगे। और यहाँ पर देख रहे हैं हम कितना पानी वाला तड़का है। मार्केट स्टाइल बनाने के लिए इसके ऊपर ज़्यादा पानी वाला तड़का ही डालना है ताकि जो पानी है सारा वो सोक कर ले। तो यहाँ पर अब मैं इसे कट कर रही हूँ, आप चाहें तो जैसे मर्जी कट कर सकते हैं, पर मैं मार्केट स्टाइल जैसा बना रही हूँ तो बिल्कुल उसी तरह से कट करके आपको दिखा रही हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट जालीदार ढोकला हमारा कितनी आसानी से घर पर बनकर हो चुका है तैयार। तो गाइज अगर आप गेस्ट के आगे रखेंगे ना तो गेस्ट जज ही नहीं कर पाएंगे कि आपने घर पे बनाया है या बाजार से मंगाया है।
तो यहाँ पर एक ढोकला आपको मैं दिखाती हूँ। इसकी जाली देखिए, इसका जूस देखिए और इसका टेक्सचर देखिए, बिल्कुल परफेक्ट बना है, बिल्कुल मार्केट स्टाइल जैसा, और बहुत ही सुंदर कलर भी आया है इस ढोकले के अंदर और खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। तो आप भी बनाएं और हमें कमेंट करके बताएं कि कैसी लगी आपको हमारे ढोकले की रेसिपी। और इसी तरह हमारे चैनल पर आप सब बने रहें। ढेर सारा प्यार देने के लिए हमारी वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें।